नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की सैफिलेब और टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है सैफिलेब और टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सैफिलेब और टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि सैफिलेब और टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए सैफिलेब और एक ब्रैंड नेम है सेफिलेब और टैबलेट एक एंटिबायोटिक दवा है सेफिलेब और टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है जैसे फैफरों में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर निमोनिया होने पर खासी होने पर पेट में इंफेक्शन होन दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर पेशाब में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर डॉक्टर सैफिलेब और टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर, या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर सेफिलेब और टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Cephylab और Tablet को लेने की सलाह दे सकता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है जिन में आपका Dr. Cephylab और Tablet को लेने की सलाह दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Cephylab और Tablet की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकि कम लगना मुह का स्वाद खराब होना वचा पर रैशिस होना वचा पर खुजली होना पेट में दर्ध होना सिरदर्ध होना और दस्थ होना आदी साइड इफेक्स सैफिलेब और टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की सैफिलेब और टैबलेट को कैस उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सैफिलेब और टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं सैफिलेब और टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है अब हम डिसकस करेंगे कि सैफिलेब और टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। सैफिलेब और टैबलेट को लेने के बाद और सैफिलेब और टैबलेट को लेने से पहले दो घंते तक पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने वाली एंतासिड दवाओं और आईरन सप्लिमेंस के साथ सैफिलेब और टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। सैफिलेब और टैबलेट को केवल उठने समय के लिए ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सैफिलेब और टैबलेट को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक सैफिलेब और टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टे पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और सैफिलेब और टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है इसलिए सैफिलेब और टैबलेट को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आ किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किडनी की बेमारी से पीडित व्यक्तियों में सैफिलेब और टैबलेट की डोज घटानी पढ़ सकती है प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिल महिलाओं के लिए सैफिलेब और टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सैफिलेब और टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका करके पुच सकते हैं